लसिंडा डेमस, लसिंडा डेमस ये अमेरिकी धावक थीं। 2012 के लंदन ओलंपिक में 400 मीटर बाधा दौड़ में इन्होंने स्वर्ण पदक अब जाकर जीत लिया है। इनको आधिकारिक तौर से विजेता घोषित कर दिया गया है। इतने वर्षों के बाद ऐसा क्यों? क्योंकि रूसी धावक नताल्या अंत्युख जो डोपिंग स्कैंडल में फंस गई और अभी अयोग्य उनको घोषित कर दिया गया, तो उनका गोल्ड मेडल छीन करके लसिंडा डेमस को दे दिया गया। इतनी सी बात है। हरियाणा 100% रेलवे नेटवर्क विद्युतीकरण वाला पहला राज्य हो गया। तो यहाँ पे 100% विद्युतीकरण रेलवे नेटवर्क का कर लिया गया है हरियाणा राज्य में। सुंदरजा आम ये मध्य प्रदेश के रीवा जिला विंध्य क्षेत्र का फेमस आम है, बहुत मीठा होता है। इसको जीआई टैग प्राप्त हो गया। इसके अलावा मध्य प्रदेश के मुरैना का गजक और छत्तीसगढ़ के धमतरी जिले का दूबराज चावल को भी जीआई टैग प्राप्त हो गया है। फुलंगे एक पुस्तक है, इसको लेखनाथ छेत्री के द्वारा लिखा गया है। पुस्तक हाल ही में चर्चा में रही, लॉन्च हुई है। हर्बालाइफ, इसको टाटा आईपीएल 2023 के लिए बीसीसीआई का आधिकारिक भागीदार बनाया गया है। किसको? हर्बालाइफ कंपनी को। यूपीआई अभी चर्चा में रहा क्योंकि सरकार ने निर्णय ले लिया कि यूपीआई से जो पेमेंट होंगे 2000 से अधिक का अगर पेमेंट होगा तो 1.1% का सरचार्ज अधिभार लगाया जाएगा, जो काफ़ी चर्चा में रहा, काफ़ी विवाद भी हुआ इस पे, लेकिन अंततः शाम होते होते सफाई इस पर दे दी गई कि ये जो अधिभार लगाया गया है वो जो वॉलेट से भुगतान होता है उस पर ये लागू होगा, बैंक टू बैंक ट्रांसफ़र पे लागू नहीं होगा। आप देखते होंगे अगर फ़ोन पे, गूगल पे आदि यूज़ करते होंगे तो उसमें दो ऑप्शन रहते हैं, एक तो वॉलेट और दूसरा जो आपका बैंक टू बैंक ट्रांसफ़र होता है। तो ये बैंक टू बैंक ट्रांसफ़र पे नहीं होगा जो अमूमन आप लोग करते हो, ये वॉलेट से अगर भुगतान करते हैं तो उस पर लागू होगा। तो 2000 से अधिक के भुगतान पे कितने, कितना प्रतिशत? 1.1%। हालांकि ये बात आपको पता है कि अगर आप कोई सुविधा किसी को दे रहे हो और आप पर अगर सरचार्ज लगा दिया जाए तो आप निश्चित रूप से उसे अपनी जेब से नहीं देना चाहेंगे। इतने बड़े दानी तो नहीं हो गए हैं लोग आजकल। तो कहीं ना कहीं ये इनडायरेक्ट कुछ ना कुछ सुविधा चार्ज आपसे वसूला जाएगा आने वाले समय में, ये देखेंगे आप लोग। निर्यात, भारत का कुल निर्यात 750 अरब डॉलर के सर्वकालिक उच्च स्तर पर पहुंच गया है। तो आज़ादी के 75वें वर्ष के बाद 750 अरब डॉलर के सर्वकालिक उच्च स्तर पर भारत का निर्यात पहुंच गया, जो कि एक बड़ी उपलब्धि है, सर्वकालिक उच्च स्तर है। तो दो ट्रिलियन डॉलर दो ट्रिलियन डॉलर का जो हमारा लक्ष्य है, भारत का लक्ष्य है, उसकी दिशा में आगे बढ़ रहे हैं हमारे कदम। अंजी खड्ड पुल <clears throat> काफ़ी चर्चा में रहा। जम्मू कश्मीर में अंजी नदी पर बनाया गया है। 331 मीटर ऊंचा और 473 मीटर लंबा ये पुल है। ये केबल आधारित भारत का पहला रेलवे पुल है। ये कटरा स्टेशन को रियासी स्टेशन से जोड़ता है, जम्मू कश्मीर के रियासी जिले में स्थित है। ठीक है, अंजी खड्ड पुल। हमजा यूसुफ ये स्कॉल स्कॉटलैंड के नए प्रधानमंत्री बने हैं, पाकिस्तान मूल के व्यक्ति हैं हमजा यूसुफ। होपी अभी चर्चा में रही, कुछ विरोध कर रही थी स्थानीय कुछ निर्माण कार्यों का। ये यूएसए में रहने वाली जनजाति है। क्या नाम है इसका? होपी नाम है। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।